Hey what's up guys, this is Mayank and welcome back to our channel. So guys, आज की video में हम बात करने वाले हैं loops की। Now without wasting any time let's get started. Loops की अगर हम बात करें तो बेसिकली किसी भी पर्टिकुलर काम को बार बार करने को loop कहते हैं। मान लीजिए कि हम कोई भी एक statement प्रिंट करना चाहते हैं तो सिंपली एसओपी का यूज़ करके प्रिंट कर देंगे, राइट। अगर दो बार प्रिंट करना चाहते हैं तो उसे कॉपी पेस्ट करके प्रिंट कर देंगे। बट अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको एक ही statement हंड्रेड टाइम्स या थाउजेंड टाइम्स प्रिंट करना है तो अब आप एसओपी का यूज़ तो करेंगे नहीं statement को प्रिंट करने के लिए। अब यहाँ पर काम आते हैं हमारे loops. इसके थ्रू हम किसी भी statement या पीस ऑफ कोड को एन टाइम्स प्रिंट या एग्जीक्यूट कर सकते हैं, वो भी बहुत कम लाइन ऑफ कोड के साथ। java में मेनली थ्री डिफरेंट टाइप्स के looping statements हमें देखने के लिए मिलने वाले हैं, while loop, do while loop and for loop. इस video में हम while loop को कवर करने वाले हैं, तो शुरू करते हैं while loop के Syntax के साथ। While loop के Syntax की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमें एक वेरिएबल को इनिशियलाइज करना होगा and then while loop round brackets में condition and then curly brackets में हमें statement पास करना होगा। अब इसे एक Example के थ्रू समझते हैं। Int i is equal to one, then while round brackets में condition and then curly brackets में system dot out dot print l n hello world and then semicolon. And इसके बाद हमें i is equal to i plus plus करना होगा। और अब अगर इस कोड को हम रन करके देखते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमें यहाँ पर हेलो वर्ल्ड टेन टाइम्स देखने के लिए मिल रहा है। कंडीशन के चेंज करने पर रिपीटिशंस को हम अपने नीड के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर टेन की जगह हंड्रेड कंडीशन में लिखता हूँ तो हमें हेलो वर्ल्ड हंड्रेड टाइम्स देखने के लिए मिलेगा। तो आज की इस video में इतना ही। मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नेक्स्ट video में। तब तक के लिए गुड बाय।